हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब channel, जहां पर आज हम बात करेंगे emamectin benzoate five percent S G. आज हम एग्रीकल्चर से संबंधित बात करेंगे, जिसमें emamectin benzoate एक बहुत ही अच्छा कीटनाशक है। आज हम emamectin benzoate जो है उसके बारे में बात करेंगे, जो एक बहुत ही अच्छा कीटनाशक है। यह कीटनाशक जो होता है सिस्टमिक या कॉन्टेक्ट दोनों ही तरह पर फसल पर कार्य करता है। यह एक दानेदार कीटनाशक होता है। यह बिल्कुल दिखने में सेवई जो होती है उसकी तरह बिल्कुल दिखने में होता है, इसे नमकीन वगैरह की तरह दिखाई देता है। ये बहुत ही आसानी से जो मतलब वाटर होता है, जो पानी होता है उसमें बहुत आसानी से घुल जाता है। इसे आप सभी प्रकार के कीटनाशक में मिलाकर प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन जो खरपतवार नाशक दवाइयाँ होती हैं इसमें आप कभी भी इसको मिलाकर प्रयोग ना करें। emamectin benzoate जो है फाइव परसेंट एस जी जो है, इसको कभी भी खरपतवार के साथ में मिलाकर इसका प्रयोग ना करें। और अगर हम आप इस, इसके बारे में और ज़्यादा बात करें तो ये बहुत ही शक्तिशाली कीटनाशक है। बहुत ही मतलब ये फसल पर कीट का सभी अवस्था में नियंत्रण कर देता है। यह फसल और पत्तियों में लगने वाली सभी प्रकार की जो इल्लियाँ जो होती हैं, इल्लियों को नियंत्रित करता है। इस दवा का जो प्रभाव कैसे होता है कीटों पर, इस दवा के प्रभाव से कीट कुछ ही समय में खाना पीना बंद कर देते हैं। इसके लिए जो कीट होते हैं ये कुछ ही देर में खाना पीना बंद कर देते हैं और कीट लकवाग्रस्त हो जाते हैं, जिनसे ये कीट नष्ट हो जाते हैं और हमारे जो फसल है उसकी सुरक्षा होती है। और अब हम बात करेंगे जैसे जो कौन कौन से फसल है जिस पे हम इसका प्रयोग कर सकते हैं, तो इसमें से गोभी है, पत्ता गोभी है, कपास है, चना है, टमाटर है, मटर है, बैंगन है, भिंडी और मिर्च और भी आज सभी फसलों में इसका प्रयोग कर सकते हैं कर सकते हैं। और मतलब कई प्रकार की जैसे इल्लियाँ और सुंडियाँ जो हैं इसको आप इससे नियंत्रित कर सकते हैं। ये बहुत ही लाभकारी मतलब पेड़ पौधों में जो कीट कीटों के को ख़त्म करने में बहुत ही ज़्यादा प्रयोग की जाती है, बहुत ही अच्छी दवा है। और अब हम उन कीटों के बारे में बात करेंगे जिनको ये ख़त्म करता है। जैसे अब पहला हो गया रस चूसक, जो रस चूसने वाले होते हैं उनको ये ख़त्म करता है। और पत्ती छेदक, पत्ती छेदक जो होते हैं पत्ती छेदन करते हैं, और तना छेदक, फल छेदक और बैंगन की सुंडी, चने की सुंडी, हरी इल्ली, सफ़ेद मक्खी, leaf hopper, leaf roll, bollworm, aphids आदि पर नियंत्रण करता है। अब हम बात करेंगे जैसे इसका जो प्रभाव समय क्या होता है, तो ये वैसे दस से पंद्रह दिन में इसका जो दस से पंद्रह दिन तक जो इसका प्रभाव होता है वो रहता है। और कभी-कभी मतलब ये भी डिपेंड करता है कि जैसे आप किस समय में इस दवा का छिड़काव करते हैं तो उस पर भी कभी कभी मतलब डिपेंड करता है इसके प्रभाव को लेकर। और अब हम बात कर लेंगे डोज़ के बारे में। तो इसका डोज़ क्या होता है पंद्रह लीटर की टंकी में सात से आठ ग्राम अथवा एक एकड़ में अस्सी से सौ ग्राम दो सौ लीटर पानी में इसका इसको मिलाकर मतलब छिड़काव कर सकते हैं। और जैसे वन लीटर पानी में टू एम एल और इसी तरह मतलब आप इसे पंद्रह लीटर की जो टंकी आती है, उसमें आप सात से आठ ग्राम लेकर इसमें दस बिसो मतलब एक बीघे में दो टंकी का इस्तेमाल इसका किया जाता है। और अगर कीट ज़्यादा लग रहे हैं या मतलब ज़्यादा मामला सीरियस लग रहा है तो उसमें आप पंद्रह लीटर पानी में दस ग्राम तक भी इसको ले सकते हैं आप। जो emamectin benzoate five percent S G होता है, ये सॉल्यूबल ग्रेन्यूल होता है, इसीलिए इसमें मतलब एस जी जो है एक सॉल्यूबल ग्रेन्यूल होता है। और इसी प्रकार आप इसका प्रयोग करें। और अगर आप इससे जुड़ी हुई कोई जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और भी अदर कोई जानकारी अगर आप चाहते हैं खेती संबंधित तो उसमें भी आप लिख सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा उसका सॉल्व करने के लिए। धन्यवाद।